नमस्कार दोस्तों, India ab bolega न्यूज चैनल में आप सभी का स्वागत है। Jaunpur सदर विधानसभा क्षेत्र से दूसरी बार 2022 के चुनाव में भाजपा के टिकट पर जीत दर्ज करने वाले 46 वर्षीय पूर्व मंत्री girishchandra यादव के दूसरी बार राज्य मंत्री बनने की चर्चा तेजी से हो रही थी। इसके पूर्व भी girishchandra यादव को शहरी नियोजन व आवास राज्य मंत्री बनाया गया था। girishchandra यादव को मुख्यमंत्री आवास पर बुलाया गया था। girishchandra यादव समाज के नए नेता के रूप में उभरे हैं। उन्होंने शाम लगभग पाँच बजे लखनऊ के इकाना स्टेडियम में राज्य मंत्री पद की शपथ ली तो Jaunpur में उनके समर्थकों में उत्साह व्याप्त हो गया। वहीं उनके Jaunpur से राज्य मंत्री बनने के साथ ही जिले में उनके समर्थकों में खूब खुशी और उत्साह का दौर शाम तक नजर आया। करंजा कला विकास खंड के सैदपुर पनियरिया गांव के निवासी पेशे से वकील girishchandra यादव ने छात्र जीवन के दौरान ही अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़कर राजनीति में कदम रखा था। वह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े रहे। वर्ष 2005 में जिला पंचायत सदस्य चुने गए। इसके बाद वर्ष 2017 में पहली बार भाजपा ने उन्हें Jaunpur सदर विधानसभा क्षेत्र से टिकट दिया और उन्होंने शानदार जीत दर्ज की। पिछड़ी जाति के यादव चेहरे के रूप में उभरते हुए भाजपा ने उन्हें नगर विकास राज्य मंत्री बनाया, फिर शहरी नियोजन व आवास राज्य मंत्री बनाया। इस बार 2022 के चुनाव में भाजपा ने फिर उन्हें पुनः मैदान में उतारा और कड़े मुकाबले में उन्होंने सपा के अरशद खान को पराजित कर लगातार दूसरी बार यह सीट भाजपा की झोली में डाल दी। उन्हें पुनः मंत्रिमंडल में स्थान मिलना पहले से जहां शुभचिंतकों में खुशी है, वहीं उनके गांव में भी हर्ष का माहौल है। Jaunpur के मूल निवासी 46 वर्षीय girishchandra यादव Jaunpur सदर से दूसरी बार विधायक बने। उनकी शिक्षा बीए और एलएलबी है, जबकि उनकी कुल चल संपत्ति आठ लाख एक हजार तीन सौ चौरानवे रुपये है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।